देखिए average value of alternating current for one complete cycle. देखिए नाम से तो लग रहा है, या हम Alternating Current को जानते हैं कि भाई Alternating Current में क्या होता है कि ये करंट फ्लो हुई, <clears throat> या यूँ कहिए इलेक्ट्रॉन, एक लाख इलेक्ट्रॉन इधर गए, ठीक है, और करंट, करंट की डायरेक्शन चेंज हो गई, फिर वापस लौट के आ गए, ठीक है। मतलब जाते वक्त जो करंट फ्लो कराते हैं और, और आते वक्त भी करते हैं। भाई ये वाइब्रेशन होता है ना, इधर भी हिट किया, इधर भी हिट किया, ठीक है। तो एवरेज करंट कितनी हो गई, जीरो। देखने से तो लग रहा है जीरो, लेकिन हम प्रूफ कैसे करें, तो कहीं कहीं डायरेक्ट लिख दिया जाता है, हम उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि आखिर जीरो आई कहाँ से। देखिए अच्छा दूसरी बात, ये जो करंट है ना, करंट का मतलब क्या होता है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन यही होता है ना। अब चूंकि करंट कांस्टेंट नहीं है, चेंज हो रही है, इसको बंद कर दो, करंट चेंज हो रही है, तो यानी कि कल उड़का देना उनको, दूसरे भी आएंगे ना। तो इसका मतलब ये हुआ जा करके कि नंबर ऑफ चार्ज पार्टिकल हर सेकेंड अलग अलग टाइम में अलग अलग चलेंगे ना। तो हम जानते हैं, we know that the alternating current in the circuit is I is equal to I naught sine omega T, यही होता है ना। टाइम के साथ साथ करंट चेंज हो रही है, ठीक है, लेकिन कॉन्स्टेंटली नहीं चेंज हो रही है। मतलब कि अगर एक सेकंड में एक एम्पियर, अगले सेकंड एक एम्पियर, अगले सेकंड एक एम्पियर, ऐसा नहीं हो रहा है। टाइम के हिसाब से अगर ऐसे होता तो लीनियर ग्राफ मिलता ना, ग्राफ तो आपको ऐसे मिलता है, ठीक है। लेकिन ये बताइए, अगर मान लेते हैं कि एक सेकंड में पचास इलेक्ट्रॉन गए, बहुत छोटा सा एक इंटरवल तो होगा ना जिसमें करंट कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। मतलब कोई कहे कि करंट, Alternating Current की डायरेक्शन होती कि नहीं होती, उसको एरो से दिखाएंगे नहीं दिखाएंगे, हम क्या दिखाएंगे। Alternating Current की डायरेक्शन दिखाएंगे नहीं दिखाएंगे, हम क्या दिखाएंगे, ये करंट है, ये दिखाएंगे। सही है गलत है तो ले कहेंगे गलत है, हम कहा ये सही है, कोई नहीं काट सकता, नहीं <laughs> जो नहीं आता वो काट देंगे, कहीं एरो दिखाया नहीं गया ना। ये इंस्टेंटेनियस करंट है, थोड़ी देर के लिए तो इधर चली होगी, फिर इधर आई होगी। ये हमने जो शो किया कैसी करंट है, इंस्टेंटेनियस Alternating Current है, जिसकी डायरेक्शन ये रही होगी। लेकिन जनरली हम इसको ऐसे दिखाते नहीं है, लेकिन नहीं दिखा सकते ये हम नहीं कह सकते, लेकिन दिखाएंगे नहीं। देखिए तो आई बराबर आई not sine omega T है। तो हमने कहा एक बहुत स्मॉल टाइम इंटरवल में किसी सर्किट में कितना चार्ज फ्लो होता है, तो हम निकालेंगे the amount of charge. हम करेंगे अगर कंप्लीट साइकिल में अमाउंट ऑफ चार्ज निकाल लेंगे बस, और कुछ नहीं करेंगे। The amount of charge, amount of charge flows.
In time D T, D T time में हम अमाउंट ऑफ चार्ज निकालें तो चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है, D Q is equal to I D T, ये तो होगा आपका। आई वहां पर कांस्टेंट है, ये वाली करंट, ये वाली करंट फ्लो हो रही है, जरा समझिएगा, ये वाली करंट फ्लो हो रही है आई, ठीक है, ये चेंज होती रहेगी ना, लेकिन थोड़ी देर के लिए तो आई सेम रहेगी ना इंस्टेंटेनियसली, वो टाइम क्या है डी टी। तो आई बोले तो I naught sine omega T D T, ये डी क्यू है ना भाई। जब करंट ये ऐसे फ्लो हो रही होगी तो चार्ज ही तो मूव कर रहे हैं, करंट कौन सी चीज़ होती है। तो बहुत स्मॉल टाइम इंटरवल के लिए हमने ये अमाउंट ऑफ चार्ज निकाला। टोटल चार्ज निकालना चाहें तो क्या करेंगे, यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसको हम इंटीग्रेट कर दें, total charge flows in the complete cycle. तो total charge flows, total charge flows, flows की फ्लो, अरे ठीक है फ्लो फ्लोज लिख दो, अंग्रेजी को थोड़े हम पढ़ा रहे हैं। In one complete cycle, one complete cycle. चूंकि हम चार्ज को टाइम से रिलेट कर रहे हैं तो हम इंटीग्रेट भी टाइम के रेस्पेक्ट में करेंगे। भाई आप कहेंगे कंप्लीट साइकिल में एंगल जीरो से टू पाई होता है, लेकिन हम तो टाइम ले रहे हैं। तो टोटल जब चार्ज क्यू निकालेंगे तो इस डी क्यू को क्या करेंगे, हम इंटीग्रेट कर देंगे और टाइम क्या लेंगे, जीरो से टी, टोटल चार्ज हो जाएगा। यानी जीरो से टी और डी क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये डी क्यू ये है ना, I naught sine omega T D T. अभी आपकी बुक में जो उन्होंने फाइनल वैल्यू दी है ना, फाइनल कैलकुलेशन दिया है, वो कहाँ से अभी हम बाद में बताएंगे, अपना हम प्रूफ कर लें पहले। अब इसको इंटीग्रेट कर दिया जाए, आई नॉट बाहर कर दिया, साइन ओमेगा टी का इंटीग्रल क्या होता है, साइन ओमेगा टी का इंटीग्रल क्या होता है बताइए एक मिनट। साइन ओमेगा टी का integral minus cos omega T upon omega, और लिमिट क्या लिखेंगे, जीरो से टी। ये टोटल चार्ज। अब जरा समझिएगा, total charge divided by total time, यही तो करंट होती है। तो जब हम टोटल करंट निकालेंगे, अभी हम निकालेंगे नहीं, तो हम क्या करेंगे, total charge divided by total time. ये टोटल चार्ज है और टोटल टाइम वन अपान टी है, तो अगर इसको वन अपान टी हम रख देंगे ना तो यहाँ पर एवरेज करंट मिल जाएगी। यही फार्मूला आपकी बुक में लिखा हुआ है, I D T one upon T, यहाँ डायरेक्ट लिखा हुआ है। जो नूतन वाली बुक में फार्मूला लिखा हुआ है वो यही लिखा हुआ है फार्मूला, उन्होंने ये चार्ज के बारे में बात नहीं की है, ठीक है। वो हमने वहाँ पहुँच गया कि कहाँ से वैल्यू आई है। अभी आप डिवाइड नहीं करेंगे, हैं इंटीग्रेशन में मल्टीप्लाई में होता है, कहाँ हो, सॉरी ना बोलो, एग्जाम में सॉरी बोलेंगे टाइम मिलेगा नहीं। Minus I naught upon omega, अगर मल्टीप्लाई में होगा भी तो कौन, हमने गलती की है, गलती तो सिंघो ने की है, नहीं सिंघा नहीं, सिंघो तो दो हो जाएँगे। अरे गलती नहीं की ना, होती तो हम अटैक ना कर देते। कॉस ओमेगा को क्या लिखेंगे, two pi by T into small T और लिमिट जीरो से टी। ज़रा यहाँ तक पहुँचिए, यहाँ जगह थोड़ी सी कम है, एक मिनट, कैमरे में नहीं आ रहा, अभी यहाँ तक पहुँचे फिर अगले स्टेप पे हम बात करेंगे। अब इसको लिमिट रख दी जाए तो Q is equal to minus I naught upon omega अलग कर दो और इसको कर दो कॉस, ऐसा करते हैं two pi by capital T into small T, limit zero से T, minus I naught by omega. Limit रखने का तरीका आप जानते हैं, टाइम की लिमिट है ना, तो स्मॉल टी को कैपिटल टी लिखेंगे फिर माइनस करके जीरो कर देंगे। कॉस जब कैपिटल टी करोगे तो एंगल टू पाई आ जाएगा और माइनस कॉस जीरो आ जाएगा, is equal to minus I naught upon omega, cos two pi one, cos zero one. Average current charge कितना है? अब आप कहेंगे इसका मतलब तो हुआ कि चार्ज फ्लो ही नहीं हो रहा है, हो रहा है, हो, हो ये रहा है, ये कंडक्टर है, ठीक है, ये हमने एक सरफेस खींचा तो देखा एक सेकंड में यहाँ दस हज़ार इलेक्ट्रॉन गए और अगले सेकंड यहाँ लौट के आ गए, तो नेट दो सेकंड वाले टाइम पीरियड दो सेकंड है, तो दो सेकंड में दस हज़ार इधर गए लौट के आ गए, तो हम क्या कहेंगे इलेक्ट्रॉन गए ही नहीं, इसलिए नेट करंट कितनी होगी, नेट चार्ज कितना हो गया, जीरो। तो हमको तो नेट करंट चाहिए फॉर वन कंप्लीट साइकिल, और करंट इज इक्वल टू क्या होता है, current is equal to charge upon time. तो जब हम एवरेज, एवरेज करंट निकालेंगे, average current for one complete cycle, one complete cycle, C Y C L E, तो क्या हो जाएगा ये I average मान लें, that is Q upon total time, तो एवरेज करंट कितनी हो जाएगी, जीरो। यानी alternating current हाफ साइकिल के लिए, सॉरी कंप्लीट साइकिल के लिए कितनी होती है, जीरो होती है, ठीक। अब इसी प्रकार से आप कहेंगे कि सिमिलरली, सिमिलरली एवरेज ईएमएफ निकालें अगर for one, for one complete cycle, one complete cycle, तो ई एवरेज अगर वी निकाल देना, वी एवरेज, तो क्या होगा, वो भी जीरो होगा, जब करंट जीरो हो तो ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इस एवरेज को मीन भी कहते हैं, पता चला कि कहेंगे सर ने तो एवरेज पढ़ाया था, मीन तो पढ़ाया नहीं, ले छुड़वा दिया, तो मीन भी कहते हैं, ठीक है।
तो नेक्स्ट टॉपिक है आपका average value of AC for half cycle. आधी साइकिल के निकाल लेते हैं, मतलब जब दस हज़ार इलेक्ट्रॉन उधर गए थे ना, वही उन्हीं को देख लेते हैं कि उन्होंने कितना करंट फ्लो कराया, ठीक है। तो पूरा प्रोसेस सेम होगा, केवल आपकी लिमिट जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, जीरो से टी बाई टू हो जाएगी बस, और प्रोसेस सेम होगा। पूरा प्रूफ करेंगे आप, 99% हाफ साइकिल के लिए ही आता है, फुल साइकिल के लिए नहीं आता है। आ सकता है ये नहीं कि नहीं आएगा कि पता 99% चक्कर में, और प्रूफ सेम लिखेंगे आप, ठीक है। इसका पहले मतलब समझिएगा, तो इसका मतलब हो जाएगा minus I naught by omega, मतलब पूरा प्रूफ करेंगे आप कॉपी में, ठीक है। लिमिट आप जीरो से टी बाई टू कर देंगे, और अभी क्यों निकाल रहे हैं, ठीक है। तो आएगा कॉस, तो आएगा two pi by T into T by two minus cos zero, T T cut गया, टू टू कट गया, ये क्या आ गया कॉस पाई, तो minus I naught by omega, cos pi की वैल्यू माइनस वन होती है ना, और माइनस का जीरो की वैल्यू जीरो, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस सॉरी ये क्या लिख रहा हूँ, वन माइनस टू हो जाएगा ना, तो प्लस का हो जाएगा two I naught by omega. ये आई, ये क्यू निकला है, तो आपको तो क्या निकालना है, आपको तो निकालना है I Average. तो I Average जब निकालेंगे तो क्या निकालेंगे, चार्ज अपॉन टाइम, टाइम कितना लिखेंगे आप, T by two, T by two. तो क्यू बोले तो two I naught by omega into T और बाई टू ऊपर जाएगा। देखिए थोड़ा सा चेंज करते हैं, four I naught by omega T की वैल्यू क्या होती है, डायरेक्ट कर दो ना, ओमेगा बराबर टू पाई बाई टी होता है, तो ओमेगा टी की वैल्यू क्या कितनी निकलेगी, टू पाई, तो इसको लिख दें हम टू पाई, तो आएगा two I naught by pi. एक तो ये वैल्यू हो गई two I naught by pi, ठीक है। कभी कभी ये रिजल्ट भी आपको डायरेक्ट याद करना पड़ेगा। और जब पाई की वैल्यू लिखेंगे तो आएगा zero point six three six three seven I naught. ये रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। इतनी Average करंट आपको हाफ साइकिल में मिलेगी, zero point three six I naught. ये बहुत टेढ़ा मेढ़ा जा रहा है, इसी को आगे लिख दो, is equal to, ये कितना आया था four I naught by omega T की वैल्यू क्या है टू पाई, ये कितना आएगा two I naught by pi, और ये क्या है zero point six three seven I naught. पहले मतलब समझिएगा, इसको नोट करिए, फिर मतलब समझाते हैं कहना क्या चाहता है ये। इसकी लिख लिया, नोट करिए पहले इसका पहले मतलब समझ लीजिएगा। इसका मतलब Average value ऑफ करंट जो है पीक वैल्यू की zero point six three seven times होती है। पहले तो थ्योरी लिखिए, फिर इसका मतलब एक्चुअली हम बताते हैं। लिखिएगा दस दस, वो दस वाला नहीं टेन माने, टी एच यू दस अंग्रेजी वाला दस है, थोड़ा दस लिख दिया वन जीरो, अब बात ये दस का लिखा है जो ऐसे होता होगा कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू। दस, the mean और average value of alternating current द मीन और average value of alternating current is, इधर देखिए two upon seven, sorry two upon pi, two upon pi और zero point six three seven, zero point six three seven times of peak value, of peak value. अभी भी बात समझ में नहीं आई, मेरी भी नहीं समझ में आई। अब समझो कहना वो क्या चाहता है। देखो वो कह रहा है कि अगर मान लेते हैं कि आपकी Alternating Current में मैक्सिमम वैल्यू हंड्रेड एम्पियर है, ठीक है, यानी हंड्रेड कैसे मिला, एकदम से मिल गया, जीरो से हंड्रेड पहुंचा होगा ना, तो Average आपको कितना मिला, sixty three point seven percent of peak value, यानी it is the sixty three point seven percent, यानी आपको Average वैल्यू कितनी मिली, सिक्सटी थ्री पॉइंट सेवन एम्पियर की मिली, ठीक है। अगर हंड्रेड एम्पियर सर्किट में है, मतलब अल्टरनेटिंग की बात हो रही है, तो आपको जो ऑन Average वैल्यू मिलेगी वो जीरो पॉइंट सिक्सटी सेवन मतलब सिक्सटी थ्री पॉइंट सेवन एम्पियर आपको मिलेगी, ठीक है, और वही Voltage में होगा। तो इसका मतलब ये हुआ जा करके कि भाई कंप्लीट साइकिल के लिए हम क्या करें, कंप्लीट साइकिल में करंट जीरो क्यों हो रही है, एक मिनट देखिए, Average वैल्यू आपने कंप्लीट साइकिल के लिए कितनी निकाली, average value for the complete cycle zero क्यों हुई, क्योंकि आधी साइकिल के लिए करंट पॉजिटिव थी और आधी के लिए, तो अब तो गड़बड़ है, तो इसका मतलब करंट फ्लो नहीं हो रही है। अब किसी को करंट निपट गया, करंट कहाँ फ्लो हो रही थी, जीरो, देखो किताब में लिखा हुआ है, ऐसे मर गया होगा आदमी, मतलब हाई टेंशन लाइन गिर गई, आदमी मर गया, और बिजली विभाग वाले कहेंगे करंट थी नहीं, देखो किताब में लिखा हुआ है Average value of current is zero, वो कमज़ोर रहा होगा तार की वजह से। तो हम क्या करें, हम क्या करें, करंट को स्क्वायर कर दें, करंट का स्क्वायर कर दें, और स्क्वायर करने से क्या हो जाएगा, नेगेटिव करंट पॉजिटिव हो जाएगी, फिर Average निकाल लें, अब तो जीरो नहीं होगा ना, अब जीरो नहीं होगा, और चूंकि हमने स्क्वायर किया है तो उसको कॉम्पनसेट करने के लिए स्क्वायर रूट चढ़ा दें, तो अब आ जाएगा Root Mean Square, क्या होगा, Root Mean Square, इसको RMS कहेंगे, RMS, Root Mean Square और वर्चुअल और इफेक्टिव वैल्यू, और वर्चुअल भी कहते हैं इसको, और effective value, effective value of AC, इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो पहले समझ में आ गया RMS हम कर क्या रहे हैं। आपने ये शब्द कहीं और भी पढ़ा होगा ना, RMS value of the velocity of the gas molecule. भाई गैस मॉलिक्यूल का भी एवरेज वेलोसिटी क्या होती है? जीरो। और कहीं गंदगी क्रिएट हो तो हालत ख़राब हो जाती है, <laughs> नाक पकड़ लेते हैं लोग। बात में है वेलोसिटी ऑफ, <laughs> देखो ये सवाल नहीं उठता, तुम्हारे नाक से बदबू आ रही होगी। ये देखो इसमें लिखा velocity of gas is zero, अब पता चला गंध पूरी फैली हुई है और तुम velocity of gas is zero. क्यों? वहाँ भी लफड़ा यही होता था कि इधर पॉजिटिव वेलोसिटी, इधर <laughs> निगेटिव वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी कितनी हो गई? जीरो। तो हम क्या करेंगे, हम निगेटिव वेलोसिटी को क्या करेंगे, यानी कि सबका स्क्वायर करते थे, इसके बाद हम एवरेज निकालते थे। अरे ये अंग्रेजी वाला गड़बड़ है ना, अब अंग्रेजी वालों को क्या बताया जाए, अंग्रेज कैसे अंग्रेजी बताए। कहते देखो पहले हमने क्या किया, पहले हमने स्क्वायर किया, फिर हमने क्या किया, फिर मीन निकाला, फिर हमने क्या किया। अब ये उल्टा पैदा हुए थे लोग, क्या करेंगे। अगर Hindi में हम लोग सीधा बिल्कुल रहे, हम क्या कैसे कैसे निकालते हैं, वर्ग माध्य मूल, पहले वर्ग करते हैं, स्क्वायर करते हैं, फिर एवरेज निकालते हैं, फिर अब ये उल्टा बोलते हैं, पहले रूट करो फिर सीधा बोलो ना। आप कैसे हैं, इंग्लिश क्या होना चाहिए, you how are, होना तो ऐसे चाहिए ना। आप कैसे हैं मतलब क्या होता है, you how are, okay how are you, कैसे हैं <laughs> क्या मतलब है, कैसे हैं आप, नहीं वो भी एक सेंटेंस होता है, हैं? हैं? आप कहाँ जाएंगे, अरे you where going, या, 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 या you where, uh, will go, अब पहले विल लगाओ पहले, तो ये अब ठीक है वेयर लगाओ, छोड़िए, मतलब अंग्रेजी में समझिएगा। पहले क्या करना है, स्क्वायर करना है, फिर क्या करना है, मीन निकालना है, फिर क्या करना है, और रूट निकालना है। अब इसी को हम निकालने जा रहे हैं, ज़रा समझने की कोशिश करिएगा, सावधान। देखिए हमने कहा कि सपोज एक सर, एक मिनट, एक सर्किट में करंट फ्लो हो रही है, at any time the alternating current is I is equal to I naught sine omega t. ये किसी टाइम टी पर करंट है, ये at any instant current, instantaneous current है, ठीक है। अब डी टी टाइम तक इस, ये किसी सर्किट में फ्लो हुई, किसी रेजिस्टेंस में फ्लो हुई, तो डी टी टाइम तक अगर किसी रेजिस्टेंस में फ्लो होगी तो वह हीट जनरेट करेगी, ठीक है। तो आप लिखेंगे हीट जनरेटर, लिखो तो language, heat produced, heat produced, heat produced by this current in any resistance R, resistance R in time dt, in time dt। क्या लफड़ा है, देखिए किसी टाइम टी पे ये करंट है ना, तो ये करंट थोड़ी देर तक तो यही रही होगी ना, तो हम उसी करंट को हम आई मान रहे हैं। तो हीट प्रोड्यूस कितनी हुई, डी एच, हीट को एस से भी डिनोट करते हैं, ठीक है, डी एच होता है। क्या फॉर्मूला होता है, I square R D T.
I square R D T. नहीं पकड़ में आया, बोले हैं क्या बता रहे हैं। देखिए V बराबर W बाई Q होता है, हीट का मतलब वर्क होता है ना, तो आपको W निकालना है ना, तो W is equal to क्या होता है, Q into V होता है। Q बराबर I T होता है, V बराबर I R होता है, तो ये आई स्क्वायर आर टी होता है। ये तो हम फॉर्मूला लिख रहे हैं I square R D T. Heat का मतलब क्या होता है, वर्क, तो वही वर्क है। ये कितने टाइम तक आपने हीट प्रोड्यूस किया है, डी टी टाइम तक। और अगर आप कंप्लीट साइकिल के लिए हीट निकालें, heat produced, heat produced, uh, in complete cycle, in complete cycle, तो क्या करेंगे, एच निकाल लें और इसको क्या करें, इस डी एच को हम इंटीग्रेट कर दें जीरो से टी के बीच में। इसकी वैल्यू चाहे अभी निकाल लें और चाहे बाद में निकालें, निकाल लो या बाद में निकालो, निकाल ही लो। इज इक्वल टू जीरो से टी, आई की वैल्यू क्या है, I naught sine omega T, इसका स्क्वायर करो कितना आएगा, I naught square sine square omega T into R D T. ये हीट जो थोड़ी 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 करंट है ना, D H D H D H D H heat produce होकर के टोटल हमने सम कर दिया। भाई देखिए ये आई करंट फ्लो हुई, थोड़ी समय तक आई रही, मतलब दो एम्पियर रही, हीट कितना प्रोड्यूस हुआ डी एच, फिर आगे टू पॉइंट वन एम्पियर हो गई, फिर डी एच टू पॉइंट टू हो गई, फिर डी एच, फिर डी एच, डी एच, सबको उठा के हमने सम कर दिया। वही सम को हम क्या, क्या कह रहे हैं, इंटीग्रेट करना। अब साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन तो मैथमेटिक्स वालों को तो आता ही होगा उनकी तो, हाँ हाँ क्या बात है। साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, इतना थोड़े टफ आता है। देख लो बायोलॉजी वाले बताए दे रहे हो, मैथ वाले नहीं बता रहे, बोले वो यहाँ फॉर्मूला ले रहे हैं, इंटीग्रेशन अलग कॉन्सेप्ट होता है। क्या बताएँ मैडम कैसे करेंगे इसको, इसको कॉस टू ओमेगा टी में चेंज करेंगे। कॉस टू ओमेगा टी क्या होता है, one minus two sine square omega T, तो इसको इधर ले आओ, तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी की वैल्यू क्या होगी, one minus cos two omega T by two. यहाँ पर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, one minus cos two omega T by two into R D T. यहाँ तक पहुंचिए। देखिए अब जरा इंटीग्रेट करते हैं, एच बराबर क्या होगा, देखिए I naught square R by two बाहर हो जाएगा, I naught square R by two बाहर हो गया, इंटीग्रेट जीरो से T one minus cos two omega T D T.
देखिए आई नॉट स्क्वायर, समझने की कोशिश करिएगा क्योंकि टफ प्रूफ नहीं है, क्योंकि कुछ बुक्स में डायरेक्ट दे दिया उठा, उठा करके, इसी को वन अपॉइंट टी से डिवाइड कर दिया उठा करके, ठीक है, तो वो थोड़ा समझ में नहीं आता ना, फिर रूट लगा दिया बाद में। ये प्रोसीजर है कि एक्चुअली आया कहाँ से रिजल्ट। देखो ध्यान से, वन का इंटीग्रल क्या होगा T, cos two omega T का क्या होगा sine two omega T by two omega, ये तो होगा लिमिट जीरो से टी। देखिए अब लिमिट रखने की कोशिश करें, I naught square by two into R. अब देखिए ध्यान से, अब आपने स्मॉल टी को कैपिटल टी किया तो ये आएगा capital T minus two two, two ना काट देना, sine two omega capital T by two omega, और जब रखोगे माइनस जीरो तो ये भी जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये तो जीरो हो ही जाएगा और साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है। ओमेगा टी की वैल्यू क्या हमने बताई अभी, टू पाई, और टू ओमेगा टी की वैल्यू फोर पाई, और sine zero pi two pi सब क्या होता है जीरो, तो क्या बचेगा, यानी ये वैल्यू क्या आ गई I naught square R capital T by two. ये इक्वेशन नंबर वन डाल दीजिए, यहां तक पहुंचिए। देखिए ये जो हीट प्रोड्यूस हुई, हीट बोले तो वर्क, ये वर्क किसने किया, करंट ने। कौन सी करंट ने किया, कौन सी करंट ने किया, बहुत सारी करंट ने किया। जीरो एम्पियर से लेकर के दस एम्पियर से लेकर के जीरो एम्पियर से लेकर के दस एम्पियर से लेकर के सबने वर्क किया, थोड़ी थोड़ा थोड़ा वर्क निकाल के और ऐड कर दिया। अगर मैं कहूँ कि इस वर्क में किसका योगदान है तो सबका योगदान है, ठीक है। अब हम इसकी इफेक्टिव वैल्यू कैसे जानें कि भाई किस करंट ने ये काम किया। अब जरा समझिएगा, हमने इस करंट को खिसका दिया, हमने एक डीसी सोर्स लगा दिया, ठीक है, और डीसी सोर्स से हमने इतना ही वर्क कराया, ठीक है, डीसी करंट फिक्स होती है ना। अब मान डीसी की पाँच एम्पियर की करंट ने इतना काम किया, तो हम समझ जाएंगे कि इस वाली अल्टरनेटिंग ने जो काम किया है ये डीसी के पाँच एम्पियर के बराबर है, और उसको हमने इफेक्टिव वैल्यू दे दिया कि वही आपकी एसी की इफेक्टिव वैल्यू है। देखिए किताब में तो लिखा होगा आई इफेक्टिव, ठीक है, वो हम जाने कैसे, हमने इतना ही काम डीसी से कराया और हमने डीसी जितना काम कराया इतना ही अच्छे, हीट मतलब वर्क, ठीक है, और हमने जितना कराया हमने कहा ये वही करंट है जो आपकी जीरो से दस से जीरो से दस दे रही थी कंप्लीट साइकिल के लिए, वही ये भाई साहब कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम मान लें कि I effective, let effective value of current, effective value of current है आपकी I effective, V I R virtual लिख देते सकते हैं, ये थोड़ा सा ज़्यादा लंबी स्पेलिंग है तो आई है लिखो और इफेक्टिव यहाँ लिख दो। ये इफेक्टिव वैल्यू ऑफ करंट है, ये एक्चुअली वो डीसी वाली है जिससे हम काम करा रहे हैं, लेकिन है किसके बराबर, इफेक्टिव वैल्यू ऑफ एसी के। तो ये टी टाइम में कितना काम करेगी, तो वर्क डन बाई या heat produced by, heat produced by produced by I effective, I effective in one complete, in one complete cycle. H बराबर फार्मूला क्या हमने बताया, आई स्क्वायर आर डी टी। तो आई स्क्वायर बोले तो आई इफेक्टिव स्क्वायर, नहीं समझे, ये वाली जो करंट काम कर रही है, ठीक है, इंटू आर तो वही था और टाइम कितना लिया हमने, टी। तो दोनों एच कैसे हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, नहीं समझे। तो इक्वेटिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो आई इफेक्टिव स्क्वायर, आप कुछ और I dash मान सकते हैं, मतलब उसमें कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है, into R T is equal to I naught square R T by two. R T R T cancel हो जाएगा, तो आई इफेक्टिव की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root I naught square by two. यही जो इफेक्टिव है ना, <clears throat> यही Root Mean Square Value है। आपने करंट का स्क्वायर किया यहाँ पर, ठीक है, तो इसी को हम कहते हैं रूट मीन। तो यही आपकी जो आई इफेक्टिव है ना, यही आपकी I RMS है, और क्या होता है I naught by root two. बहुत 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 इंपॉर्टेंट प्रूफ है ये, अक्सर इसमें न्यूमेरिकल पूछा ही जाता है, एक नंबर पूछ लेंगे ये वैल्यू लोग भूल जाते हैं। और इसको zero point seven nought seven I naught होता है, ये वैल्यू रिजल्ट होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ में आ गई बात, प्रूफ अपने आप कर लेंगे ना, कहाँ से रिजल्ट आया, नोट करिए। हमने ये जो हीट प्रोड्यूस की है, ये हीट किस करंट ने प्रोड्यूस की है, अल्टरनेटिंग ने, उसमें कौन सी कितनी वैल्यू वाली करंट ने की है, तो बोले जीरो से लेकर के दस एम्पियर से लेकर के जीरो से लेकर के माइनस दस एम्पियर सब कर रहे हैं काम, थोड़ा थोड़ा काम कर रहे हैं, ठीक है, और इतना हमको काम मिल गया, ठीक है। हमने कहा एक्चुअली अगर एक करंट उसको काम करे तो वो करंट कौन सी होगी, इतना ही करंट अगर एक करंट काम करे तो वो, वो करंट कौन सी है, इफेक्टिव करंट, ठीक है। भाई जैसे कोई काम आप दस लोगों ने मिलकर के किया, तो वो दस लोगों ने मिलकर के किया तो उसमें एक मरगिला टाइप का होगा। जब भगवान राम वो बना रहे थे, अपना पुल बना रहे थे, राम सेतु बना रहे थे, तो उसमें सबका योगदान था, तो एक गिलहरी भी अपना योगदान दी थी, आपने सुना होगा। वो करती क्या थी, वो जाकर के समुद्र में अपने आप को गीला करती थी, बाद में मिट्टी में आके लोट जाती थी और सेतु में जाके से झाड़ देती थी, जैसे मिट्टी उस सेतु में, अब वो उसका योगदान था, ठीक है। तो भगवान ने देखा, अच्छा बानरों ने कहा हटो, हटाया होगा, भगवान ने देखा अरे ये तो बुलाया उसको, तो बुलाते उसकी पीठ पे अपना हाथ फेरा, वो जो स्ट्रिप है वो भगवान राम के, वैसा मतलब मान्यता है जो हमारे संस उसमें। तो यानी इसमें गिलहरी का भी काम है, इसमें हनुमान जी का भी काम है। तो ये, ये जो हीट किसने प्रोड्यूस की है, हैं?
एक मिनट रुकिए, कंप्लीट साइकिल के लिए है ना, तो टी बाई टू क्यों? ये टी बाई टू ये फॉर्मूला थोड़े हम लिख रहे हैं। ये भैया पहला फॉर्मूला जो था वो क्या आया था, I square R D T आया था ना, तो प्रूफ करके हम लाए हैं भाई, इंटीग्रेट करके, ठीक है। ये समझ में बात नहीं आई। हमने कहा ये जो काम किया, अगर एक आदमी काम करता उस सेतु को बनाता तो कितनी एनर्जी खर्च करता, तो वो जो आदमी था उसकी करंट हमने क्या मान ली, आई इफेक्टिव, और हमने पुल बनवा दिया। तो जो गिलहरी मिल करके सब लोगों ने ये पुल बनाया था वो इस आई इफेक्टिव ने पुल बना दिया, तो दोनों के एच क्या कर दिए हमने, जीरो, वही आई इफेक्टिव हमको निकालना था, तो I naught by root two हो गया, ठीक है। यानी जो आपकी कंप्लीट साइकिल के लिए जो RMS Value होती है, Root Mean Square Value होती है, वो पीक वैल्यू का 0.707 टाइम मतलब 70.7% होता है। मतलब क्या हुआ, अगर आपकी करंट मैक्सिमम 100 एम्पियर फ्लो हो रही है तो ऐसे करंट फ्लो होगी ना, 100 एम्पियर ऊपर फिर 100 एम्पियर नीचे, तो 0 से 100 से 0 से माइनस हंड्रेड ऐसे होगी ना। तो एक कंप्लीट साइकिल में आपकी करंट 0 से 100 तक गई तो ऑन Average आपको कितनी मिल रही है, 70.7 एम्पियर आपको करंट मिलती है। वो 100 एम्पियर होती है लेकिन मिलती है आपको ये है, ठीक है। अब अगर यही प्रूफ इफेक्टिव Voltage के लिए होता, मान लिया आ गया Voltage के लिए, तो हम इसी में थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, आप अपने आप करेंगे, हम करवा नहीं रहे हैं, ठीक है। अगर ये इफेक्टिव Voltage होता तो आप क्या करते, सावधान, बिल्कुल जो प्रूफ पीछे वाला है ना बिल्कुल वही प्रूफ हम कराएँगे, थोड़ा सा चेंज कर देंगे बस, करंट की जगह Voltage का इस्तेमाल करेंगे। अगर ये आपकी वैल्यू ऑफ Alternating Current होकर के Alternating Voltage होता, ठीक है, तो देखिए, तो इक्वेशन I current का थोड़े आप लिखते हैं, किसका लिखते हैं आप, Voltage का, कि भाई V बराबर क्या होता है, V naught sine. आप V लिखिए E लिखिए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, नाम कुछ भी दे सकते हैं। अब T मत लिख देना, नाम का भी एक तरीका होता है ना, अब किसी कोई लड़का लड़के का नाम टॉमी थोड़ी रखता है अपना, वो एक होता है ना कि नाम टॉमी मतलब किसका रखा जाएगा, तो ऐसे ही <laughs> Voltage है तो ईएमएफ है तो V मानो ई मानो, लेकिन उसको आप वो थोड़ी मानेंगे। अब देखो स्मॉल टाइम में जब हीट प्रोड्यूस हुई डीएच, वहाँ भी हुई थी ना, वहाँ क्या हुई थी, आई स्क्वायर आर डी टी हुई थी ना, यही हुई थी ना। अब आपको आई तो दिया नहीं गया है, तो आप इसको हटा दो, केवल आई को हटा दो। V बराबर क्या होता है, I R, I बराबर क्या होता है, V अपान आर, तो ये हो जाएगा V square upon R square into R D T, R R cancel हो गया तो हो गया V square upon R D T, ये डी एच हो गया। अब वी का वैल्यू क्या रखेंगे, V naught sine omega T. अब आपकी डी एच निकल आया ना, अब आप जब कंप्लीट साइकिल के लिए प्रूफ करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, तो जहां आई था वहां ये वाला फॉर्मूला आएगा ना, तो वी के प्रूफ में वही आएगा पूरा, ठीक है। फिर आप हीट निकाल लेंगे उससे, हीट मान लिया आपने निकाला, जो भी निकल के आई, जो हीट निकल के आई है वो आई है E naught square T upon two R. जो हीट निकल के आएगी वो आएगी E naught square T upon R, वो निकलेगी यही अपान टू आर।
upon two R, ये हीट निकलेगी, ठीक है। ये किस Voltage ने काम किया है? गिलहरी से लेकर के हनुमान जी मिलाकर के सब लोग मिलके काम किए हैं, ठीक है, ठीक है। अब एक इफेक्टिव Voltage होगा, वो कितना काम करेगा? एच बराबर यहाँ रखेंगे ना, E V effective square upon R into total time, और दोनों को क्या कर देंगे? इक्वेट कर देंगे। तो जो आपका वी इफेक्टिव निकलेगा, जिसको कि आप वी RMS कह रहे हो, वो V naught upon root two हो जाएगा, यानी कि zero point seven nought seven upon V naught. बात समझ आई नहीं आई? प्रूफ कर लेंगे ना, नहीं हो जाएगा ना, तरीका हम बता दे रहे हैं कि अगर Voltage आता है तो कैसे आप प्रूफ करेंगे, ठीक है, ओके।